तो राहूल कांधी ने अपने प्रेस कॉन्फरेंस में मोधी को लेकर निशाना साथा उन्होंने कहा कि पियम मोधी ने चीन के आगे सिर चुकाया है जेट सांग में चीन अंदर आया और पियम ने भारत की पवित्र जमीन चीन को दे दी है हमारी सेना पहले फिंगर 4 में हुआ करती थी लेकिन फिंगर 3 में क्यो लोटी है चीन के कबजे पर सरकार को जवाब देना चाहिए और कैलाश रेंज से भी सेना पीछे क्यों हटी तो तमाम ये सवाल जो राहूल कांधी के ओर से इस प्रेस कॉन्फरेंस में उठाए गया और ने कहा कि पिया मोधी को इस पर जवाब देना चाहिए